नमस्कार दोस्तों, MTTV India से मैं लक्की पाराशर हमारे शो प्रेरणा में फिर हाजिर हूँ एक नई कहानी के साथ। हम अक्सर लोगों को सलाह बांटते रहते हैं, बिना सोचे बिना समझे, खुद को उस जगह रखकर कभी किसी को सलाह नहीं देते। दूसरों में कई सारे बदलाव चाहते हैं, लेकिन खुद में उन बदलावों को नहीं ढालते। हमारी आज की कहानी भी इसी पर आधारित है। एक समय की बात है, एक महिला महात्मा गांधी जी के पास जाती है अपनी समस्या लेकर। वो गांधी जी को बोलती है कि मेरा बेटा बहुत ज़्यादा शक्कर खाता है। फिर वो गांधी जी से आग्रह करती है कि आप मेरे बेटे से कह दीजिए कि वो शक्कर खाना छोड़ दे। गांधी जी बोलते हैं, मैं आपके बेटे से कह दूंगा, लेकिन इसके लिए आपको एक हफ्ते बाद आना होगा। महिला एक हफ्ते बाद अपने बेटे के साथ वापस आती है। गांधी जी उसके बेटे से कहते हैं, बेटा कृपया शक्कर खाना छोड़ दो। महिला जाते जाते महात्मा गांधी जी को धन्यवाद देती है, लेकिन उसके मन में एक सवाल उभर रहा होता है। वो जाने से पहले गांधी जी से पूछती है, अगर आपको यही शब्द कहने थे तो आपने एक हफ्ते का समय क्यों लिया? एक हफ्ते बाद बुलाने की वजह क्या है? गांधी जी मुस्कुराते हुए नम्रता से जवाब देते हैं, क्योंकि एक हफ्ते पहले मैं भी इसी आदत से शिकार था, लेकिन एक हफ्ते का समय देते हुए मैंने शक्कर खाना बंद कर दिया। जब तक मैं खुद इस बदलाव को नहीं समझता तो मैं किसी और को कैसे कह सकता हूँ कि वो ये बदलाव करे। जब मैंने खुद ये बदलाव किया तब मैंने जाना कि मुझे इससे किस तरह से निकलना है और इस तरह की समस्या का छुटकारा किस तरह से पाया जा सकता है। तब जाकर मैं इतने विश्वास से ये चंद शब्द बोल सका। तो चलिए, क्यों ना आज से हम भी गांधी जी की राहों पर चलने की कोशिश करें और पहले खुद में वो बदलाव लाएं जो हम दुनिया में लाना चाहते हैं। क्योंकि हर कोई इस दुनिया को बदलने के बारे में सोचता है, लेकिन कोई भी खुद में बदलाव लाने के बारे में नहीं सोचता। खुद वो बदलाव बनिए जो आप दुनिया में लाना चाहते हैं। फिर मिलेंगे एक नई कहानी, एक नई प्रेरणा के साथ।